नमस्कार दोस्तों, राजस्थान पुलिस कांस्टेबल 2021 रेलवे ग्रुप डी हेतु जो जनरल साइंस है उसके कंप्लीट सिलेबस के अनुसार गोल्डन टेस्ट सीरीज 12 तैयार की गई है, जो कि हमारे YouTube channel Vinayak Safalta study के नाम से हैं, उस पर प्ले लिस्ट में जाकर आप देख सकते हैं। हमारा जो प्रथम क्वेश्चन है उसकी ओर चलते हैं। प्रथम क्वेश्चन है आर एच कारक संबंधित है। जो आर एच फैक्टर है वो किससे संबंधित होता है? लार से, रक्त से, लसिका से या फिर मूत्र से। तो फ्रेंड्स इनमें से जो हमारा करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा रक्त। रक्त का संबंध होता है आर एच फैक्टर से। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है सेकंड, पादप विज्ञान की कौन सी शाखा उन्नत पादप किस्मों के विकास से संबंधित है? जो पादप विज्ञान है उसकी कौन सी शाखा है जो उन्नत उन्नत किस्मों के पादपों का तैयार करने का कार्य करती है? तो इनमें से पादप प्रजनन, पादप भ्रूण विज्ञान, पादप जीव विज्ञान या फिर पादप शरीर रचना विज्ञान। तो फ्रेंड्स इनमें से जो हमारा करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा पादप प्रजनन। पादप प्रजनन correct answer option A. Next question की ओर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसके द्वारा अधिकतम सूर्य ऊर्जा ग्रहण की जाती है? किसके द्वारा अधिकतम सूर्य ऊर्जा, कौन है जो सूर्य की ऊर्जा को सर्वाधिक ग्रहण करता है? घास, वृक्ष, शैवाल या फिर जंतु। तो फ्रेंड्स हमारा जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा शैवाल, ऑप्शन सी, जो कि सर्वाधिक सूर्य ऊर्जा ग्रहण करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन मनुष्य मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग है? इनमें से कौन सा सबसे बड़ा मनुष्य का जो मस्तिष्क है उसका सबसे बड़ा भाग कौन सा है? मस्तिष्क, अनुमस्तिष्क, मस्तिष्क स्तंभ या फिर महासंयोजक पिंड। तो इनमें से जो हमारा करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा फ्रेंड्स मस्तिष्क, जो है प्रमस्तिष्क सबसे बड़ा भाग होता है प्रमस्तिष्क। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, मानव शरीर में हृदय का कार्य है। मानव शरीर में हृदय का कार्य है पंपिंग स्टेशन की तरह शरीर को ऊर्जा देना, तापक्रम बढ़ाना, इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स इनमें से जो हमारा करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा पंपिंग स्टेशन की तरह। जो हमारा हृदय है वो पंपिंग स्टेशन की तरह कार्य करता है, ब्लड को पंप करने का काम करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, पुरुषों की नसबंदी को क्या कहा जाता है? वेक्सोटोमी, ट्यूबेक्टोमी, न्यूरेटोमी, साइकेडेमी। तो फ्रेंड्स इनमें से जो हमारा करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन ए, वेसेक्टोमी कहा जाता है। पुरुष जो नसबंदी करवाते हैं उसे वेसेक्टोमी के नाम से जाना जाता है और स्त्रियों में जो नसबंदी होती है उसे ट्यूबेक्टोमी कहते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हृदयघात के कारण है। हृदयघात होने का क्या कारण है? शरीर में कोलेस्ट्रॉल का स्तर बढ़ जाना, धमनियों में रक्त के थक्के का पहुंचना, हृदय में रक्त की अपर्याप्त मात्रा का पहुंचना और यह सभी। तो फ्रेंड्स, इनमें से जो हमारा करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन डी, ये सभी। कोलेस्ट्रॉल का स्तर बढ़ जाना, धमनियों में रक्त के थक्के का पहुंचना और अपर्याप्त मात्रा, हृदय में रक्त की अपर्याप्त मात्रा के कारण भी हृदयघात हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, विटीकल्चर जाना जाता है संतरे के उत्पादन से, अंगूर के उत्पादन से, सेब के उत्पादन से और केसर के उत्पादन से। तो फ्रेंड्स, इनमें से जो हमारा करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा अंगूर उत्पादन। करेक्ट आंसर ऑप्शन बी, अंगूर के उत्पादन को विटीकल्चर कहते हैं। यदि हमारे यूट्यूब चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले और इस टेस्ट सीरीज को ज्यादा से ज्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें ताकि उनकी भी जनरल साइंस की परफेक्ट तैयारी हो सके। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, सार्स क्या है? सार्स किससे संबंधित है? संगठन है एक प्रकार का, विषाणु जनित रोग होता है, या फिर युद्ध पोत यंत्र का नाम है, या फिर संचार प्रणाली है। सार्स की क्रियाविधि क्या है? क्या है? सार्स एक प्रकार का विषाणु जनित रोग है। तो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा टेन नंबर का, प्रकाश वर्ष इकाई है दूरी की, समय की, प्रकाश तीव्रता की या फिर द्रव्यमान की। तो फ्रेंड्स हमारा जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा दूरी की। प्रकाश वर्ष को दूरी में मापा जाता है, तो ये प्रकाश वर्ष इकाई किसकी हो गई? दूरी की। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए इलेवन नंबर का, पेंडुलम, पेंडुलम घड़ी तीव्र गति से चल सकती है ग्रीष्म ऋतु में, शीतकाल में, बसंत ऋतु में या फिर वर्षा ऋतु में। जो हमारी पेंडुलम घड़ी होती है वो तेज गति से कब चलने लगती है? तो इनमें से जो हमारा करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा शीतकाल। शीतकाल में पेंडुलम घड़ी तीव्र गति से चलती है और ग्रीष्म ऋतु में पेंडुलम की जो पेंडुलम होता है उसकी लंबाई बढ़ने के कारण धीरे-धीरे चलने लगती है। वो ग्रीष्म ग्रीष्म ऋतु में धीरे और शीतकाल में तेजी से चलने लगती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, बर्फ पर दाब बढ़ाने से उसका गलनांक क्या हो जाता है? गलनांक का दाब बढ़ाते हैं ना तब क्या हो जाता है? घट जाएगा या उसका गलनांक बढ़ जाएगा, अपरिवर्तित रहेगा या उसका मान शून्य हो जाएगा। तो फ्रेंड्स हमारा जो करेक्ट आंसर है वो होता है घट जाएगा, उसका गलनांक का मान है वो घट जाएगा, वो दाब बढ़ाने से वो धीरे धीरे गलने लगता है। तो हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, डेसिबल क्या होता है? एक डेसिबल क्या है? एक संगीत नोट, एक ध्वनि स्तर का मापन, एक संगीत यंत्र या फिर तरंग दैर्ध्य। तो इनमें से फ्रेंड्स हमारा जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन बी, एक ध्वनि स्तर का मापन। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस विटामिन की कमी से रतौंधी रोग होता है? कौन सी विटामिन की कमी से रतौंधी रोग हो जाता है? Vitamin A, vitamin sorry vitamin B, vitamin K, vitamin A या फिर विटामिन डी। तो फ्रेंड्स इनमें से जो हमारा करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा vitamin A, option C, vitamin A की कमी से रतौंधी रोग हो जाता है। नेक्स्ट और अंतिम क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा नेक्स्ट और अंतिम क्वेश्चन है, मीथेन अणु की आवृत्ति होती है। मीथेन अणु की आवृत्ति कैसी होती है? कोणीय, समतलीय, रेखिक या फिर समचतुष्फलकीय। तो फ्रेंड्स हमारा इनमें से जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा मीथेन अणु की आवृत्ति हमेशा सत समचतुष्फलकीय होती है। कैसी होती है? समचतुष्फलकीय होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन कंप्लीट हो चुके हैं हमारे question. Vinayak Safalta study YouTube channel को सब्सक्राइब एवं कमेंट्स अवश्य करें।